नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों को यहाँ डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे उनको पहले देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा पहला प्रश्न है कि जंतु विज्ञान यानी कि जूलॉजी किसका अध्ययन है। ठीक है, ऑप्शन ए है केवल जीवित जानवरों का, ऑप्शन बी है केवल जीवित वनस्पति का, ऑप्शन सी है जीवित एवं मृत जानवरों दोनों का, और ऑप्शन डी है जीवित व मृत वनस्पति दोनों का। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, यानी जीवित व मृत जानवरों दोनों का जो अध्ययन है वह कहलाता है जंतु विज्ञान या जूलॉजी। आगे बढ़ते हैं तो जो जंतु विज्ञान है जिसको हम जूलॉजी कहते हैं के अंतर्गत जीवित एवं मृत जानवरों का विस्तृत अध्ययन किया जाता है। जंतु विज्ञान जीव विज्ञान की एक प्रमुख शाखा है जिसके जनक अरस्तु माने जाते हैं। आगे बढ़ते हैं कि जो फूलों का अध्ययन है यानी फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं। ऑप्शन ए है फ्रेनोलॉजी, ऑप्शन बी है एंथोलॉजी, ऑप्शन सी है एगेस्टोलॉजी और ऑप्शन डी है पेलिनोलॉजी। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी एंथोलॉजी। फूलों का अध्ययन क्या कहलाता है? एंथोलॉजी। ठीक है, और जो फ्रेनोलॉजी होता है यह कहलाता है मस्तिष्क के विभिन्न भागों की क्रियाशीलता तथा विक्षिप्तता का अध्ययन। एंथोलॉजी ये कहलाता है फूलों का अध्ययन। एग्रोस्टोलॉजी ये कहलाता है घास से संबंधित अध्ययन। और एक होता है पेलिनोलॉजी, ये कहलाता है विभिन्न प्रकार के पराग कणों का अध्ययन। आगे बढ़ते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा विषय जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन से संबंधित है? ऑप्शन ए है पारिस्थितिक विज्ञान, ऑप्शन बी है आनुवांशिकी, ऑप्शन सी है जनांकिकी और ऑप्शन डी है वायरस विज्ञान। तो इसका जो सही आंसर है वह है जनांकिकी, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। यानी जनसंख्या एवं मानव जाति के जो महत्वपूर्ण आंकड़े होते हैं इनसे संबंधित जो अध्ययन कहलाता है वह कहलाता है जनांकिकी। आगे बढ़ते हैं, जो पारिस्थितिक विज्ञान होती है यह सजीवों पर उनके चारों ओर के पर्यावरण के प्रभाव का अध्ययन होता है। आनुवांशिकी जो होती है वह जीवों के आनुवांशिकी लक्षणों तथा इनकी वंशागति का अध्ययन होता है। जनांकिकी या जनसांख्यिकी मानव जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों का अध्ययन होता है।
अगला प्रश्न है कि विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को क्या कहते हैं? ठीक है, विभिन्न संस्कृतियों का जो भी वैज्ञानिक विवरण है इसका तुलनात्मक जो अध्ययन है उसे क्या कहते हैं? Option A ethnology, option B ethnography, option C ethology और ऑप्शन डी एथिक्स। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए इथनोलॉजी। आगे बढ़ते हैं, जो इथनोलॉजी होता है यह विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरणों का तुलनात्मक अध्ययन होता है। इथनोग्राफी जो होता है किसी विशिष्ट संस्कृति का अध्ययन होता है। इथोलॉजी जो होता है मानव सहित सभी जंतुओं के व्यवहार का अध्ययन होता है। और एथिक्स जो होता है नैतिक आचार तथा कर्तव्य का मनोवैज्ञानिक अध्ययन होता है। आगे बढ़ते हैं कि पैलियो वनस्पति के अंतर्गत किसका अध्ययन करते हैं? पैलियो वनस्पति, इसके अंतर्गत हमें बताना है कि हम किसका अध्ययन करते हैं। ऑप्शन ए है जंतु जीवाश्म का, ऑप्शन बी है शैवाल का, ऑप्शन सी है फफूंदी का और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो है वो है इनमें से कोई नहीं, यानी पैलियो वनस्पति के अंतर्गत ना तो हम जंतु जीवाश्म का अध्ययन करते हैं, ना ही शैवाल का अध्ययन करते हैं और ना ही फफूंदी का अध्ययन करते हैं। तो अब करते किसका है आगे डिस्क्रिप्शन में देखते हैं कि पेलियो वनस्पति या इसको पेलियो बॉटनी बोलते हैं के अंतर्गत पादप जीवाश्मों का अध्ययन करते हैं। ठीक है, किसका अध्ययन करते हैं? पादप जीवाश्मों का, जो कि लाखों वर्ष पूर्व बर्फ, मिट्टी इत्यादि के नीचे किसी प्राकृतिक घटना के कारण दब गए थे और उनकी छाप पत्थरों की चट्टानों में प्राप्त होती है। आगे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है। ठीक है, सुमेलित नहीं है ये हमें बताना है। फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर, फसलों की खेती एग्रोनॉमी, सब्जियों की खेती एपीकल्चर और फलों की खेती पोमोलॉजी। तो इसका जो सही आंसर होगा वह होगा एपीकल्चर, यानी सब्जियों की खेती को हम एपीकल्चर नहीं कहते। ठीक है, फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर ये सही है, फसलों की खेती एग्रोनॉमी ये सही है और फलों की खेती पोमोलॉजी ये सही है। आगे बढ़ते हैं जो सब्जियों के अध्ययन है इसको कहते हैं हम ओलेरिकल्चर, और जो हॉर्टिकल्चर होता है या इसको हम बागवानी बोलते हैं, इसके अंतर्गत फलों की खेती, सब्जियों की खेती एवं फूलों की खेती आती है। आगे बढ़ते हैं कि पेडोलॉजी किस वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित है? ऑप्शन ए वायु प्रदूषण, ऑप्शन बी मिट्टी, ऑप्शन सी बीज और ऑप्शन डी वायुमंडल। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी मिट्टी। ठीक है, तो जो पेडालॉजी होता है इसके अंतर्गत मृदा, मिट्टी के निर्माण के प्रकार का अध्ययन करते हैं। ठीक है, मृदा एक भौतिक घटक है जिससे हरे पौधे कच्चे पदार्थ के रूप में जल एवं खनिज लवण प्राप्त करते हैं। मिट्टी भौतिक चट्टान के अपक्षय से निर्मित होती है। आगे बढ़ते हैं कि कीट संवर्धन क्या है। ऑप्शन ए कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान, ऑप्शन बी जंतुओं के अध्ययन करने का विज्ञान, ऑप्शन सी मछलियों के अध्ययन करने का विज्ञान या ऑप्शन डी कीटों को मारने का विज्ञान। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, यानी कीटों की वृद्धि करने का जो विज्ञान होता है उसे हम बोलते हैं कीट संवर्धन। ठीक है, तो कीट संवर्धन कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान है। जैसे इसमें केंचुआ हो गया, केंचुआ कृषकों का मित्र, भूमि की आंत कहा जाता है। केंचुआ खाद या वर्मी कंपोस्ट पोषक पदार्थों से भरपूर एक उत्तम जैव उर्वरक है। आगे बात करते हैं कि जेरोंटोलॉजी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है। ऑप्शन ए शिशु, ऑप्शन बी महिलाएं, ऑप्शन सी त्वचा की बीमारी, ऑप्शन डी वृद्ध। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, यानी जेरोंटोलॉजी वृद्धों का अध्ययन करने का विज्ञान है। आगे बढ़ते हैं, जो जेरोंटोलॉजी है जीव विज्ञान की एक उपशाखा है जिसका संबंध वृद्ध व्यक्तियों से है। ठीक है, वृद्धावस्था में मांसपेशियां शिथिल हो जाती हैं तथा शरीर के अंग भी युवावस्था की तरह कार्य नहीं कर पाते हैं। आज के वैज्ञानिक इस बात का पता लगाने का प्रयत्न कर रहे हैं कि मनुष्य में बुढ़ापा या जीर्णता लाने के लिए शरीर के कौन-कौन से क्रियात्मक परिवर्तन उत्तरदायी हैं। आगे बात करते हैं कि जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन है। ऑप्शन ए मेंडल का नियम, ऑप्शन बी जैव विकास, ऑप्शन सी डीएनए संरचना या ऑप्शन डी आनुवांशिकता एवं विचरण। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी आनुवांशिकता एवं विचरण। ठीक है, तो जेनेटिक्स जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जीवधारियों में जीनों, आनुवांशिकता और विचरण का अध्ययन किया जाता है। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।